जय हिंद साथियों, स्वागत है आपके एक नए टॉपिक में। आज के इस टॉपिक में हम वो प्रश्न कवर करेंगे जो परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि देखा गया है कि gkgs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कई बार परीक्षा में आते हैं, लेकिन मैं उन क्वेश्चनों को लेके आया हूं जो आपके प्रश्न कभी भी गलत ना हो। आशा करता हूं कि आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी और आगामी पुलिस परीक्षा बहुत ही नज़दीक है, इसलिए मेहनत से पढ़िए और रिवीजन पर विशेष फोकस रखिए जिससे कि परीक्षा में आप सफलता प्राप्त कर लें। तो आपका पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं। आपको बताना है कि पृथ्वी पर दिन और रात होते हैं कैसे। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, दैनिक गति के कारण। पृथ्वी पर दिन और रात दैनिक गति के कारण होते हैं। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर टू, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? आपको बताना है कि सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है साथियों, सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति ग्रह। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बृहस्पति ग्रह। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर थर्ड, सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? जैसा कि आपको पता है कि सबसे छोटा ग्रह बुध है। क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बुध। इस प्रश्न का सही जवाब। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फोर, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, स्टार मार्क लगाइए, डायरेक्टली परीक्षा में पूछ लिया जाता है। तो अजंता की गुफाएं औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित हैं। क्वेश्चन नंबर फोर का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फाइव, सलार जंग संग्रहालय कहाँ स्थित है? कई बार परीक्षा में रिपीट हुआ क्वेश्चन है ये। सलार जंग हैदराबाद में स्थित है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। आप इन्हें नोट डाउन करते चलिए और रिवीजन भी करते चलिए। आपको बताना है वीडियो के लास्ट में कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही जवाब है option number A, Raja Ram Mohan Roy. Question number seven है, भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध प्राचीन काल के किस राजा से है? क्वेश्चन नंबर सेवन का सही जवाब बताना है आपको। इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भरत चक्रवर्ती के नाम पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ, भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य हो जाता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में कुल कितने राज्य हैं? कभी-कभी छोटा प्रश्न भी गलत हो जाता है, तो छोटे प्रश्न को विशेष फोकस रखिए जिससे कि गलत ना हो। अट्ठाईस राज्य हैं। नेक्स्ट है, भारत का सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपको बताना है कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है। तो भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा। गंगा नदी की लंबाई कितनी है आप लोगों को कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारत का सबसे चौड़ी नदी कौन सी है?
साथियों, भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, ब्रह्मपुत्र। भारत की सबसे चौड़ी नदी हो जाती है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारत का सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, भारत की सबसे ऊंची मीनार है कुतुब मीनार। कुतुब मीनार इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? स्टार मार्क लगाइए। भारत का सबसे लंबा और सबसे ऊंचा बांध पूछा जाता है, तो भारत का सबसे लंबा बांध है हीराकुंड बांध और सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा नांगल बांध। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत का सबसे लंबी सुरंग कौन सी है? भारत की सबसे लंबी सुरंग पूछा है, कंफ्यूज नहीं होने का। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, चेनानी नेसारी सुरंग। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारत की सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है? आपको बताना है कि भारत की सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है। तो भारत की सबसे ऊंची मूर्ति है स्टेचू ऑफ यूनिटी, जो अहमदाबाद गुजरात में बनी हुई सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ? इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, सन 1916 में भारत में प्रथम महिला विश्वविद्यालय स्थापित हुआ। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत का प्रथम महिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित हुआ? अभी पूछा है कि किस सन में स्थापित हुआ, अब पूछा है कि कहाँ स्थापित हुआ। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, मुंबई में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर अठारह है, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? क्वेश्चन नंबर एटीन है, एशियाई में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला का नाम बताइए। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, कमलजीत संधू। एशियाई में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, स्टार मार्क लगाइए। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला बछेंद्री पाल थी, जो अपने भारत की हैं। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? कभी-कभी परीक्षा में डायरेक्टली पूछा जाता है कि भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन है। सही जवाब है option number D, Kiran Bedi. Kiran Bedi Bharat की प्रथम महिला आईपीएस थी। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? आपको बताना है कि भारत की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी। सही जवाब है option number D, Sarojini Naidu Bharat की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, सर्वोच्च न्यायालय में प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? यह प्रश्न बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग वाला है। तो भारत में प्रथम महिला न्यायाधीश थी फातिमा बीवी।
क्वेश्चन नंबर 22 का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, फातिमा बीवी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 23, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? स्टार मार्क लगाइए। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? राइट आंसर है option number A, Lord Mountbatten स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। सही जवाब हो जाएगा option number A, Lord Mountbatten. चलिए साथियों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत का प्रथम प्रधानमंत्री कौन था? आपको बताना है कि भारत के प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री कौन थे। तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे Pandit Jawaharlal Nehru. Question number 24 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जवाहरलाल नेहरू। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 25 है, भारत में प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? अभी पूछा है कि पुरुष में प्रथम भारतीय प्रधानमंत्री कौन थे, अब पूछा है कि प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? इंदिरा गांधी। सही जवाब है option number C, Indira Gandhi. Next है, भारत का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? आपको बताना है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे। Option number B, doctor Rajendra Prasad Bharat के प्रथम राष्ट्रपति थे। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 27, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? स्टार मार्क लगाइए साथियों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय रविंद्रनाथ टैगोर थे। क्वेश्चन नंबर 27 का सही जवाब option number C, Rabindranath Tagore. Question number 28 है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। इस प्रश्न का सही जवाब है option number B, Vyomesh Chandra Banerjee. अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 29। 29 है, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? आपको बताना है कि प्रथम भारतीय अंतरिक्ष कौन थे। सही जवाब है option number D, Rakesh Sharma प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री थे, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में प्रथम मूक फिल्म राजा हरिश्चंद्र कब बनी थी जिसमें आवाज नहीं थी? तो क्वेश्चन नंबर 30 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सन 1913 में प्रथम मूक फिल्म राजा हरिश्चंद्र बनी थी। सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, सन 1913। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत का अंग्रेज नाम इंडिया की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, सिंधु शब्द से। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सिंधु शब्द से। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 32, भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? आपको बताना है कि भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? सिक्किम। भारत में सिक्किम सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है। सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, सिक्किम राज्य।
प्रथम भारतीय रंगीन फिल्म कौन सी है? आपको बताना है कि भारत की प्रथम रंगीन फिल्म किशन कन्हैया थी, जो अनिल कपूर की थी। सही जवाब है option number B. Question number thirty four है, लाइफ टाइम अचीवमेंट के ऑस्कर पुरस्कार विजेता कौन है? क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का सही जवाब है option number B Satyajit Ray. सही जवाब है option number B Satyajit Ray. अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का सही जवाब है option number B Lord Canning. Lord Canning Bharat के प्रथम वायसराय थे। सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? साथियों आपको बताना है कि भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी। इस प्रश्न का सही जवाब है option number C Sucheta Kripalani. Sucheta Kripalani Bharat की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। अगला सवाल है, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? अब आपको बताना है कि भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी। सही जवाब है option number D Shrimati Pratibha Devi Singh Patil. आपको पूरा नाम याद रखना है, Pratibha Devi Singh Patil. Question number thirty eight है, भारत के लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? साथियों तो भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे G B Mavalankar. Very very important प्रश्न, डायरेक्टली परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, जी बी मावलंकर। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियन भारतीय कौन है? तो शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियन भारतीय विश्वनाथ आनंद है। राइट आंसर है option number C Viswanathan Anand. अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारत का प्रथम कागज रहित समाचार पत्र कौन सा था? साथियों भारत का प्रथम कागज रहित समाचार पत्र द न्यूज टुडे था। सही जवाब है option number B the News Today. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, दोहरा शतक बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? साथियों आपको ये क्लास बहुत ही सरल लग रही है, क्यों? क्योंकि आपकी तैयारी पूरी है, इसीलिए आपको ये क्लास सरल लग रही है। तो आप इसे सरल ना समझें, जिसकी तैयारी नहीं है उसके लिए सरल नहीं है। तो न्यूज टुडे कब शुरू हुआ था? साथियों न्यूज टुडे तीन जनवरी दो हज़ार एक को शुरू हुआ था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है। फोर्टी थ्री को देखने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये क्लास परीक्षा की दृष्टि से बनाई गई है, very very most important class है। आप इसे पूरा देखिए और अंत में बताइए कि आपके कितने प्रश्न सही हुए। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष मीरा कुमार थे। अगला सवाल है, भारत के सबसे पहले गृह मंत्री कौन थे?
साथियों, भारत के सबसे पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। इस प्रश्न का सही जवाब है option number C, Sardar Vallabh Bhai Patel. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल है, भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय सी वी रमन थे। सही जवाब है option number A, C V Raman. इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा सी वी रमन। चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 46, चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय डॉक्टर हरगोविंद खुराना थे। सही जवाब है option number C, doctor Hargobind Khorana. आपको याद रखना है, परीक्षा में गलती ना हो। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? दोस्तों, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय अमर्त्य सेन थे। सही जवाब है option number D, Amartya Sen. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नोबेल पुरस्कार प्राप्त प्रथम भारतीय महिला कौन थी? आपको बताना है कि प्रथम भारतीय महिला कौन थी जिन्होंने नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया, तो वो थी मदर टेरेसा, जिन्होंने शांति में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 49, भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? तो भारत रत्न प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला थी श्रीमती इंदिरा गांधी। इस प्रश्न का सही जवाब है option number B, Indira Gandhi. चलिए साथियों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है हमारा, भारतीय सिनेमा के जनक कौन है? तो भारतीय सिनेमा के जनक हैं दादा साहब फाल्के। इस प्रश्न का सही जवाब है option number B, Dada Saheb Phalke. चलिए साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।